माध्य और माध्यिका को तीनों ही श्रेणियों में किस तरह से ज्ञात किया जाता है, ये हमने जाना। अब आइए देखते हैं कि बहुलक की गणना किस प्रकार की जाती है। बहुलक यानी कि मोड। बहुलक वास्तव में किसी समंक माला का वह पद मूल्य होता है जो उस पूरी श्रेणी में सबसे अधिक बार आया होता है। बहुलक को और अच्छे से समझने के लिए आइए इसके कुछ परिभाषाओं को देखते हैं।
बाउले के अनुसार बहुलक क्रमबद्ध मूल्यों में वह मूल्य होता है जिसमें सबसे अधिक आवृत्तियाँ होती हैं। क्रॉक्सटन एवं काउडन के शब्दों में बहुलक किसी वितरण का वह मूल्य है जिसके चारों ओर श्रेणी की अधिकतम इकाइयाँ केंद्रित हों।
इन सभी परिभाषाओं से एक ही बात निकल कर आती है कि सभी ने माना है कि जिस पद मूल्य की आवृत्ति सबसे अधिक बार हुई है या अगर व्यक्तिगत श्रेणी में श्रृंखलाबद्ध दिए गए हैं नंबर, तो जो सबसे ज़्यादा बार आए हैं वो पद मूल्य जो होते हैं वो बहुलक कहलाते हैं। अब बहुलक की गणना किस प्रकार की जाए, कैसे हम कैलकुलेट करें कि मोड कितना है, क्या है। जैसे हमने समांतर माध्य और माध्यिका की गणना के लिए बहुत सारे सूत्रों का प्रयोग किया, अलग-अलग श्रेणियों में हमने अलग-अलग सूत्र देखे, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर बहुलक को ज्ञात करने के लिए भी अलग-अलग श्रेणियों में अलग-अलग विधि को अपनाया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं व्यक्तिगत श्रेणी की। व्यक्तिगत श्रेणी में बहुलक किस प्रकार ज्ञात करेंगे? तो व्यक्तिगत श्रेणी में बहुलक ज्ञात करने के लिए हम तीन तरह की विधियों का प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहली विधि है निरीक्षण द्वारा। कई बार जो व्यक्तिगत श्रेणी के जो प्रश्न होते हैं या व्यक्तिगत श्रेणियां जो होती हैं उनके जो अंक होते हैं वो इंडिविजुअली अलग-अलग दिए रहते हैं, इसके साथ किसी प्रकार की कोई फ्रिक्वेंसी या आवृत्ति जुड़ी हुई नहीं रहती है। तो एक उदाहरण के तौर पर हम देखते हैं कि निरीक्षण कैसे करना है और कैसे निरीक्षण द्वारा हम मोड यानी कि बहुलक को ज्ञात कर सकते हैं। मान लीजिए इस तरह की एक समंक माला आपको दी गई है, जैसे दो चार छः चार पाँच चार तीन छः चार दो फिर से चार। तो यहाँ पर जैसे कि हमने परिभाषा में भी देखा और इसके अर्थ में भी जाना कि कौन सा वो पद मूल्य है जो सबसे ज़्यादा बार आया है। तो यहाँ पर एक निरीक्षण यानी हमको कुछ कैलकुलेशन कुछ भी नहीं करना है, ना कोई फॉर्मूला लगाना है, सिंपली हमको देखना है कि कौन सी संख्या ऐसी है जो बार-बार रिपीट हुई है। तो यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो हमको चार एक ऐसी संख्या है जो यहाँ पर देखा जाए तो एक दो तीन चार और पाँच बार, चार जो है वो पाँच बार रिपीट हुई है, सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुई है। तो हम कह सकते हैं कि चार जो है वो इस पूरी श्रेणी का मोड यानी कि बहुलक है।
तो ये तो थी निरीक्षण द्वारा, तो ये तो थी निरीक्षण द्वारा विधि। अब कई बार जो समंक मालाएं दी गई होती हैं उनको हमको व्यवस्थित करने के लिए, हालांकि वो व्यक्तिगत श्रेणी की होती हैं, लेकिन उनको हमको खंडित या सतत श्रेणी में पहले परिवर्तित कर लेना होता है और फिर उसके बाद हम उससे मोड कैलकुलेट करते हैं। तो कैसे हम इन सामान्य श्रेणियों को सतत श्रेणी या खंडित में परिवर्तित करते हैं और फिर मोड की कैलकुलेशन करते हैं, आइए इस पूरी प्रक्रिया को एक उदाहरण द्वारा अच्छे से समझते हैं।
इस प्रश्न में कुछ अंक दिए गए हैं जिनके आधार पर इन्हें खंडित श्रेणी में बदलकर बहुलक की गणना की जा सकती है। इन अंकों में 33, 20, 35, 50, 37, 33, 35, 25, 35, 34 और 35 अंक शामिल हैं। बहुलक की गणना करने के लिए सबसे पहले हम इन अंकों को आरोही क्रम में व्यवस्थित होने पर ये अंक हो जाएंगे 20, 25, 33, 34, 35, 37 और 50। इसमें से पहला अंक यानी कि 20 एक ही बार आया है, 25 भी एक बार आया है, 33 की आवृत्ति दो बार हुई है, 34 एक ही बार आया है, 35 एक ऐसा अंक है जिसकी आवृत्ति चार बार हुई है और 37 की आवृत्ति एक बार और 50 एक बार आया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि 35 जो है वो एक ऐसा अंक है जिसकी बारंबारता यानी जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक है यानी कि 4 है। तो हम ये कह सकते हैं कि 35 जो है वही बहुलक अंक कहलाएगा।
तो आपने देखा कि किस प्रकार जब अव्यवस्थित से श्रेणियां होती हैं तो हम उनको व्यवस्थित करके खंडित या सतत में परिवर्तित करते हैं और उसके बाद हम बहुत आसानी से बहुलक की गणना कर लेते हैं। तीसरा इसका जो मेथड है वो है कि अगर माध्यिका और माध्य ऑलरेडी क्वेश्चन में दे दिया गया है निकाल के, तो हमको किस प्रकार बहुलक की कैलकुलेशन करनी है। बहुत ही आसान विधि है। यहाँ पर हमको सिर्फ एक छोटे से फॉर्मूले का प्रयोग करना है और दिए गए माध्यिका या माध्य के आधार पर हम बहुलक की गणना कर सकते हैं। यहाँ हमारा फॉर्मूला होगा mode equal to three median minus two mean. एक उदाहरण के तौर पे हम देख सकते हैं कि अगर हमको ये, ये बात पता चल गई है कि मीडियन जो है वो 25 है और मीन जो है वो 20 है, तो हम बहुत आसानी से मीडियन और मीन की वैल्यू को इस फॉर्मूले में पुटअप कर देंगे और मोड की कैलकुलेशन हम कर लेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं z equal to, क्योंकि 3 मीडियन माइनस 2 मीन है तो ये हो जाएगा z equal to three into twenty five minus two into twenty.
सो जेड हो जाएगा यहाँ पे हमारा 75 माइनस फोर्टी, तो z equal to thirty five। तो अगर हमें ज्ञात है मीन और मीडियन तो हम बहुत आसानी से इस फॉर्मूले के द्वारा मोड की कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो आपने देखा कि तीन तरीके से, एक तो निरीक्षण द्वारा, दूसरा श्रेणी में परिवर्तन करके और तीसरा अगर मीडियन और आ, मीन हमको ज्ञात है तो हम किस तरह से मोड की कैलकुलेशन कर पाएंगे। आइए अब एक उदाहरण के द्वारा आ, इस पूरे मेथड को जब मीन और मीडियन के आधार पर हमें बहुलक की गणना करनी पड़ती है तो किस तरह क्या प्रक्रिया होती है, कैसे हम कैलकुलेशन करते हैं, एक उदाहरण के द्वारा इसको समझने का प्रयास करते हैं।
यदि माध्यिका एवं समांतर माध्य के आधार पर बहुलक ज्ञात करना हो तो उसके लिए यदि प्रश्न में कुछ इस तरह की समंक मालाएं दी गई हो, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं तीन पाँच दो छह तीन चार पाँच छह चार पाँच छह छह चार पाँच चार दो। यहाँ हम देख रहे हैं कि पूरे प्रश्न में चार पाँच छह ऐसे तीन समंक हैं जो चार चार बार आए हैं। अब अधिकतम आवृत्ति के आधार पर यहाँ पर हम बहुलक की गणना न कर पाए तो बहुलक मूल्य ज्ञात करने के लिए हम यहाँ पे जिस सूत्र का प्रयोग करेंगे वो सूत्र होगा z equal to three median minus two mean. इसके लिए सबसे पहले हमको इस पूरी श्रेणी को आरोही क्रम में व्यवस्थित करना होगा। इस पूरी श्रेणी को आरोही क्रम में व्यवस्थित कर लेने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का की यह श्रेणी प्राप्त हो जाएगी। इस टेबल में आप देख रहे हैं कि पद मूल्य जो है समेशन x हमको वो 70 प्राप्त हुआ है और n यानी कि क्रम संख्या जो है टोटल 16 हमको प्राप्त हुई है। इसके आधार पर सबसे पहले हम मीडियन निकाल लेंगे। मीडियन निकालने के लिए, क्योंकि ये व्यक्तिगत श्रेणी में है, अतः मीडियन निकालने के लिए हम n plus one upon two step करेंगे। N है हमारा 16, 16 प्लस वन अपॉन टू स्टेप करेंगे तो हमको 8.5 प्राप्त होगा। अब क्योंकि मीडियन पॉइंट में आ रहा है इसलिए हम आठवें और नौवें पद को दो भागों में बांट देंगे। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि आठवां जो पद है वो चार है, नौवां जो पद है वो पांच है, तो चार धन पांच बटे दो करके नौ बटे दो यानी कि चार दशमलव पांच हम मीडियन प्राप्त कर लेंगे। अब हमें इसकी इसके समांतर माध्य की जरूरत पड़ेगी। समांतर माध्य निकालने के लिए हम x बार बराबर समेशन x upon n फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे। यहाँ हमने समेशन x निकाल लिया है 70 अपॉन n 16, ये x बार आ जाएगा हमारा 4.37। अब क्योंकि हमें मीडियन और मीन दोनों ही प्राप्त हो चुके हैं, इसलिए हम अपना फॉर्मूला यहाँ पर यूज करेंगे। Z equal to three median minus two mean, Z equal to three into four point five minus two into four point three seven, जो कि thirteen point five minus eight point seven four हो जाएगा और Z की वैल्यू हमें 4.76 प्राप्त हो जाएगी।
तो आपने देखा कि किस तरह से हम फॉर्मूले के आधार पर और मीन और मीडियन की कैलकुलेशन करके मोड की गणना बहुत आसानी से कर सकते हैं। ये तो थी व्यक्तिगत श्रेणी की बात। अब अगर हम बात करें खंडित श्रेणी की, तो खंडित श्रेणी की क्या होती है प्रक्रिया अगर हमको बहुलक की कैलकुलेशन करनी है, आइए देखते हैं। खंडित श्रेणी में हम बहुलक की गणना करने के लिए मुख्यतः दो विधियों का प्रयोग करते हैं, निरीक्षण द्वारा पहला और दूसरा समूहीकरण विधि द्वारा। निरीक्षण की पद्धति बहुत सामान्य सी पद्धति है, जैसे हमने व्यक्तिगत श्रेणी में देखी। कब यूज करते हैं हम निरीक्षण की विधि का? ज्यादातर जब जो खंडित श्रेणियां जो होती है उनके जो पद मूल्य होते हैं, जो आवृत्तियां होती हैं वो नियमित सी होती हैं, यानी कि बढ़ती हुई जाती हैं और एक सीमा तक जब वो बढ़ी हुई आवृत्ति प्राप्त होती है और धीरे-धीरे फिर वो घटने लगती है। इस तरह की जब पद श्रेणियां होती हैं तो वहां पर हम निरीक्षण द्वारा बहुत ही आसानी से बहुलक ज्ञात कर लेते हैं। ज़्यादातर यहाँ पे देखा जाता है कि ये जो पद मूल्य होता है, जो बहुलक जहाँ पे हम कैलकुलेट करते हैं वो सबसे अधिक होता है या पद श्रेणियों के बीचों बीच स्थित होता है, जहाँ से फिर वो वापस नीचे घटने का प्रयास करती हैं। तो एक उदाहरण द्वारा हम अगर इसको देखें तो हम देखते हैं कि जैसे इस पूरी सारणी में हम देख रहे हैं कि दो चीज़ें दी गई हैं, एक तो यहाँ पर अंक दिए गए हैं और दूसरा छात्रों की संख्या दी गई है। अंक अगर हम देखते हैं तो 10, 20, 30, 40, 50, 60 अंक दिए गए हैं और छात्रों की संख्या यानी कि आवृत्तियां, यानी कितने कितने छात्रों को ये मिले हैं देखते हैं। 10 अंक जो है वो 13 छात्रों को मिला है, 20 अंक 15 छात्रों को, 30 अंक जो है वो 20 छात्रों को, 40 अंक 33 छात्रों को, 50 अंक जो है वो 15 छात्रों को और 60 अंक जो है वो 10 छात्रों को मिला है। तो बहुत सावधानी से अगर हम इसका इंस्पेक्शन करें, ध्यान से हम इसको देखें, निरीक्षण करें, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो 33 है छात्रों की संख्या, 33 जो है ये सर्वाधिक है, इस पूरी श्रेणी में सर्वाधिक है। मतलब तैंतीस यानी कि जो 40 अंक जो है वो सबसे ज़्यादा छात्रों को मिले हैं। कितने छात्रों को मिले हैं? तैंतीस छात्रों को मिला है। यानी कि हमने देखा कि बहुलक जो होता है वो सर्वाधिक अंक वाला मूल्य होता है। तो यहाँ पर हम निरीक्षण द्वारा ये कह सकते हैं कि यहाँ पर बहुलक की जो वैल्यू है वो 40 होगी। तो बहुत आसानी से हम इस तरह से निरीक्षण द्वारा हम इसको इसको पता लगा सकते हैं। अब अगर समूहीकरण की बात करें हम, इसका जो सेकंड मेथड है समूहीकरण विधि, तो सामूहीकरण विधि क्या होता है, जब समंक श्रेणी जो होती है वो अनियमित सी होती है, कहीं छोटे कहीं बड़े इस तरह के अंक बिखरे हुए रहते हैं, तो वहाँ पर हमको सामूहीकरण विधि का प्रयोग करना पड़ता है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात ये भी जान लेना जरूरी है कि हमको ये मालूम रहता है कि सबसे बड़ा जो अंक है, सबसे बड़ी जो आवृत्ति है, वहाँ से हमको मोड की कैलकुलेशन करनी है। लेकिन कई बार क्या होता है कि प्रश्न में जो सबसे बड़ी आवृत्ति होती है वो दो बार आ जाती है या दो से अधिक बार भी आ जाती है, तो उस कैलकुलेशन में ये निरीक्षण द्वारा निर्णय ले पाना बहुत कठिन हो जाता है कि किस जो उसके सामने का जो पदमूल्य है उसको हम किस पदमूल्य को बहुलक चुने। तो इस कंडीशन में हमको सामूहिकरण विधि या ग्रुपिंग मेथड का प्रयोग करना पड़ता है। तो क्या है ग्रुपिंग मेथड, देखते हैं। यहाँ पर ग्रुपिंग मेथड के लिए हमको तीन स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं। सबसे पहले हमको एक सामूहीकरण सारणी बनानी होती है, उसके बाद विश्लेषण सारणी बनानी होती है और फिर उसके बाद हमको बहुलक की गणना करनी होती है। सबसे महत्वपूर्ण बात होती है यहाँ पर सामूहीकरण सारणी यानी ग्रुपिंग टेबल बनाना। कुछ इसके स्टेप्स होते हैं, उन स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम इस टेबल का निर्माण करते हैं। आइए देखते हैं कौन-कौन से स्टेप होते हैं। पहला स्टेप जो होता है वो होता है, पहला जो कॉलम होता है उस कॉलम में हम आवृत्तियों को लिखते हैं। जो भी प्रश्न में आवृत्तियां दी गई रहती हैं एज it is हम उसको उस कॉलम में, फर्स्ट कॉलम में लिखते हैं। दूसरा जो स्टेप होता है उसमें हम क्या करते हैं कि जो आवृत्तियां हमारे सामने हैं उनमें से दो दो आवृत्तियों को जोड़ के हम उसका योग उसके सामने के कॉलम में लिखते जाते हैं। तीसरे स्टेप में हम पहले जो हमारे पास जो आवृत्तियां हैं उसमें से पहली आवृत्ति को छोड़कर आगे की दो दो आवृत्तियों का योग जो है हम अगले कॉलम में लिखते जाते हैं। ये हुआ हमारा तीसरा स्टेप। चौथे स्टेप में हम क्या करते हैं कि शुरू से तीन तीन आवृत्तियों को हम जोड़ के लिखते जाते हैं। जो हमारा कॉलम है आवृत्ति का उसमें शुरू से तीन तीन आवृत्तियों को हम जोड़कर लिखते जाते हैं।
अगले स्टेप में यानी कि पांचवें स्टेप में पहली आवृत्ति को छोड़कर आगे की तीन तीन आवृत्ति को हम लिखते जाते हैं जोड़कर, और जो हमारा छठवां स्टेप है उसमें हम पहले की दो आवृत्ति को छोड़कर उसके आगे की तीन तीन आवृत्ति को जोड़कर लिखते जाते हैं। आइए अब देखते हैं कि सतत श्रेणी में बहुलक की गणना किस प्रकार की जाती है। सतत श्रेणी पहचानने में बहुत ही आसान हो जाती है क्योंकि वर्गांतर दिए रहते हैं। यहाँ पर बहुलक की गणना करने के लिए हमको एक साधारण से सूत्र की जरूरत पड़ती है। Z equal to L one plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into L two minus L one. यहाँ पर Z जो है वो मोड को प्रदर्शित करता है, साथ ही L1 मतलब बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, L2 बहुलक वर्ग की उच्च सीमा, F0 बहुलक वर्ग से पहले की आवृत्ति, F1 बहुलक वर्ग की आवृत्ति, F2 बहुलक वर्ग के बाद की आवृत्ति। तो कैसे हम इस सूत्र को, इस सूत्र में हम अंकों को स्थापित करते हैं और कैसे इसकी कैलकुलेशन करते हैं जब सतत श्रेणी के प्रश्न होते हैं, आइए एक उदाहरण के द्वारा इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
व्यक्तिगत श्रेणी को सतत श्रेणी में बदलकर बहुलक ज्ञात करने के लिए यहाँ पर प्रश्न में कुछ प्राप्तांक दिए गए हैं। इन प्राप्तांकों के आधार पर हम वर्गांतरों का निर्माण कर लेंगे। प्रश्न में दिए गए प्राप्तांकों में हम देखते हैं कि प्रत्येक पदमूल्य श्रेणी में केवल एक ही बार आया है, यानी कि बहुलक निकालने के लिए इसे व्यक्तिगत श्रेणी को सतत श्रेणी में बदलना होगा। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस श्रेणी में सबसे छोटा पद मूल्य जो है वो तीन है और सबसे बड़ा जो है वो चौंतीस है। यानी हम इसका वर्गांतर अगर पांच लेकर बनाए तो इन्हें हम सात वर्गों में बांट सकते हैं, जैसे शून्य से पांच, पांच से दस, दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस और तीस से पैंतीस। शून्य से पांच की आवृत्ति अगर हम देखते हैं तो दो है, पांच से दस की आवृत्ति तीन है, दस से पंद्रह की आवृत्ति चार है, पंद्रह से बीस की आवृत्ति तीन, बीस से पच्चीस की आवृत्ति तीन, पच्चीस से तीस की आवृत्ति दो और तीस से पैंतीस की आवृत्ति तीन है।
तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इस तालिका से स्पष्ट हो जा रहा है कि 10 से 15 का जो प्राप्तांक है उसकी वर्ग आवृत्ति सबसे अधिक है, यानी कि 4 है। तो हम ये मान लेंगे कि 10 से 15 वाला वर्ग जो है वो बहुलक वर्ग है और उसके आधार पर हम बहुलक का निर्धारण करेंगे। यहाँ बहुलक का निर्धारण करने के लिए हम सूत्र का प्रयोग करेंगे z equal to L one plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into L two minus L one. इस सूत्र में z equal to बहुलक, L one equal to बहुलक वर्ग की निम्न सीमा, L two equal to बहुलक वर्ग की उच्च सीमा, F one equal to बहुलक वर्ग की बारंबारता, F zero equal to बहुलक वर्ग से पहले की आवृत्ति, एफ टू इक्वल टू बहुलक वर्ग के बाद की आवृत्ति कहलाएगी। सतत श्रेणी में बहुलक की गणना के लिए प्रश्न इस प्रकार है। वर्ग दिए गए हैं यहाँ पर 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40 और 40 से 50। आवृत्तियां दी गई है 3, 13, 18, 12 और 5। यहाँ पर हम देखते हैं कि सबसे ज्यादा जो आवृत्ति है वो है 18, यानी कि 20 से 30 जो होगा वो बहुलक वर्ग कहलाएगा और इसी के आधार पर हमको फॉर्मूला पुट करना होगा। हमारा यहाँ पे फॉर्मूला होगा बहुलक की गणना का z equal to L one plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into, into L two minus L one. क्योंकि सबसे अधिक आवृत्ति 18 है और बहुलक वर्ग जो है वो 20 से 30 है, इसलिए हम यहाँ पर L one equal to twenty, L two equal to thirty, F one equal to eighteen, F zero equal to thirteen और एफ टू इक्वल टू ट्वेल्व निकाल लेंगे। अब इस पूरे मान को हम इस फॉर्मूले में रखेंगे। Z equal to twenty plus eighteen minus thirteen divided by two into eighteen minus thirteen minus twelve into thirty minus twenty. Z equal to twenty plus five upon thirty six minus twenty five into ten. Twenty plus fifty upon eleven equal to twenty plus four point five five, z equal to twenty four point five five बहुलक का मान ज्ञात हो जाएगा।
आपने देखा कि किस प्रकार सतत श्रेणी में सामान्यतः बहुलक की गणना एक सिंपल से सूत्र के आधार पर की जा सकती है। कई बार जब प्रश्नों में वर्गांतर न देकर सिर्फ मध्य मूल्य दिया होता है तो वहां पर हमको विपरीत चलना पड़ता है, मध्य मूल्यों को पहले वर्गों में बदलना पड़ता है और फिर उन वर्गांतरों के आधार पर हम मोड की कैलकुलेशन करते हैं। तो क्या होती है पूरी प्रक्रिया, आइए एक उदाहरण से इसे समझने का प्रयास करते हैं।
मध्य मूल्य के आधार पर बहुलक ज्ञात करने के लिए प्रश्न है। यहाँ पर मध्य मूल्य हमारे सामने दिए गए हैं 50, 60, 70, 80, 90, 100 और 110 और इनकी आवृत्तियां दी गई हैं। सबसे पहले इन मध्य मूल्यों को हम वर्गांतर में परिवर्तित कर लेंगे। हम देखते हैं कि इन मध्य मूल्यों में बराबर बराबर 10 का अंतर है, जैसे 50 टू 60, 60 टू 70, 70 टू 80, यहाँ पर हम देखते हैं कि 10-10 का अंतर यहाँ पर है, जिसे हम आधा कर लेंगे, यानी कि 10 को जब हम आधा कर लेंगे तो 5 आ जाएगा। इस 5 को पहले हम इस मध्य मूल्य में एक बार घटाएंगे और फिर जोड़ेंगे, यानी 50 में हम 5 माइनस करेंगे 45, और इसी 50 में हम 5 प्लस कर देंगे तो 55। पहला वर्गांतर हो जाएगा हमारा 45 टू 55। दूसरे वर्गांतर के लिए हम 60 में 5 माइनस करेंगे 55 और 60 में 5 प्लस करेंगे तो 65। दूसरा वर्गांतर हमारा हो जाएगा 55 टू 65। इसी प्रकार प्रत्येक मध्य मूल्य में हम पहले 5 माइनस करेंगे और फिर उसी में हम 5 प्लस करेंगे, तो हमको जो वर्गांतर प्राप्त होगा वो होगा 65 टू 75, 75 टू 85, 85 टू 95, 95 टू 105 और 105 टू 115। प्रश्न में दी गई आवृत्तियों को हम जैसे का तैसा वर्गांतर के सामने लिखते जाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पर देख रहे हैं कि सबसे अधिक आवृत्ति 29 है, क्योंकि 29 सर्व-, सबसे अधिक सबसे बड़ी आवृत्ति है, यानी कि हमारा बहुलक वर्ग इसके ठीक सामने का वर्ग 75 से 85, 75 टू 85 हमारा बहुलक वर्ग होगा। इसी बहुलक वर्ग के आधार पर हम फॉर्मूला लगाएंगे, क्योंकि 75 से 85 हमारा बहुलक वर्ग है, इसलिए हम कह सकते हैं कि L one पचहत्तर, एल टू पचासी, एफ वन उनतीस, एफ जीरो सत्रह, एफ टू ट्वेंटी वन होगा। इसे फॉर्मूले में रखने के बाद z equal to seventy five plus twenty nine minus seventy.
Upon two into twenty nine minus seventeen minus twenty one into eighty five minus seventy five. Z equal to seventy five plus twelve upon fifty eight minus thirty eight into ten, z equal to seventy five plus one twenty upon twenty equal to seventy five plus six equal to eighty one. तो z यहाँ पर हमारा 81 बहुलक हमको प्राप्त हो जाएगा।
तो आपने देखा कि किस प्रकार मध्य मूल्य दिए रहने पर हम उसे वर्गांतरों में परिवर्तित करके मोड की कैलकुलेशन करते हैं। अब आइए देखते हैं असमान वर्गांतर की दशा में कई बार जब वर्गांतर समान न होकर अलग-अलग संख्याओं में विभक्त होते हैं, अलग-अलग अंतर जब वहां पर पाए जाते हैं तो वहां पर मोड की कैलकुलेशन करना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। तो कैसे हम वर्गांतरों को समान करते हैं और उसके बाद हम मोड की कैलकुलेशन करते हैं, आइए एक उदाहरण से देखते हैं।
असमान वर्गांतर में बहुलक ज्ञात करने के लिए यहाँ प्रश्न में वर्गांतरों के आकार दिए गए हैं और आवृत्तियां दी गई हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि वर्गों के जो आकार है वो समान नहीं है, कहीं पर दो का डिफरेंस है, कहीं पांच का डिफरेंस है, कहीं सात का डिफरेंस है। पहले हम इनको बराबर कर लेंगे। बराबर करने के लिए हम सारणी में अधिकतम वर्गांतर पांच का प्रयोग करेंगे और, और पांच के आधार पर ही हम इनका विभाजन करेंगे। पहला वर्ग हमारा हो जाएगा शून्य से पांच, दूसरा वर्ग हो जाएगा पांच से दस, तीसरा वर्ग दस से पंद्रह, फिर पंद्रह से बीस और बीस से पच्चीस। इस प्रकार हम परिवर्तित वर्गांतर ज्ञात कर लेंगे। आवृत्तियों की अगर हम बात करें तो शून्य से पांच की जो आवृत्ति दो है वो वैसे ही रहेगी। पांच से दस की आवृत्ति अगर हम देखें तो इसमें तीन, एक और दो ये तीनों आवृत्तियां शामिल होकर इसकी आवृत्ति छह हो जाएगी। दस से पंद्रह अगर हम वर्गांतर की बात करें तो इसमें दो आवृत्ति शामिल हो जाएगी, आठ और दस, यानी कि इसकी आवृत्ति हो जाएगी अठारह। पंद्रह से बीस वर्गांतर में देखते हैं, पंद्रह से बीस के वर्गांतर में दो आवृत्ति चार और दो मिलकर इसकी आवृत्ति छह हो जाएगी और बीस से पच्चीस वर्गांतर की आवृत्ति पांच है। यहाँ पर हम देखते हैं कि सबसे अधिक आवृत्ति जो है वो अठारह है। इसके आधार पर हम फार्मूले में बहुलक वर्ग, इसके आधार पर हम फॉर्मूले में बहुलक वर्ग 10 से 15 के आधार पर गणना करेंगे। यहाँ L1 10, L2 15, F1 18, F0 6 और F2 6 हो जाएगा। फॉर्मूले में इन संख्याओं को, इन मान को रखने पर z equal to ten plus eighteen minus six upon two into eighteen minus six minus six into fifteen minus ten, z equal to ten plus eighteen minus six करेंगे तो twelve divided by eighteen into two thirty six minus twelve into five, z equal to ten plus sixty upon twenty four equal to ten plus two point five, तो z equal to twelve point five ये बहुलक का आंसर आ जाएगा।
तो आपने देखा कि किस प्रकार असमान वर्गांतरों को समान वर्गांतर में परिवर्तित करके बहुत आसानी से हम मोड की कैलकुलेशन कर लेते हैं। आइए अब देखते हैं कि संचयी आवृत्ति अगर दी गई है तो संचयी आवृत्ति वाली दशा में मोड की कैलकुलेशन हम किस प्रकार करेंगे।
संचयी आवृत्ति में बहुलक की गणना करने के लिए हम टेबल का प्रयोग करेंगे, जिसमें अंक दिए गए हैं और छात्रों की संख्या दी गई है। यहाँ हमको जानकारी दी गई है अंक जो है वो से कम है। अगर हम अंकों का अंतर देखते हैं तो यहाँ पर प्रत्येक में 10-10 का समान अंतर है, यानी हम मान लेंगे कि यहाँ पर जब हम अंकों का वर्गांतर बनाएंगे तो 10-10 के अंतर में वर्गांतर बनेगा। अब चूंकि पहला वर्गांतर 10 से कम होगा और यहाँ पर अंतर 10 का हम मानते हैं, तो पहला वर्गांतर होगा हमारा 0 से 10, फिर 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60, 60 से 70 और 70 से 80। अब चूंकि ये संचयी आवृत्ति यहाँ पर है और छात्रों की संख्या दी गई है, तो यहाँ पर इसके आधार पर हम छात्रों की संख्या के लिए एक हम सामान्य आवृत्ति यहाँ निकाल लेंगे, जिसके लिए पहली आवृत्ति तो हमारी 15 ही रहेगी, दूसरी आवृत्ति 35 माइनस पंद्रह बीस हो जाएगी, 60 माइनस पैंतीस पच्चीस, चौरासी माइनस साठ चौबीस, छियानवे माइनस चौरासी बारह, एक सौ सत्ताईस माइनस छियानवे इकतीस, एक सौ अंठानवे माइनस सत्ताईस इकहत्तर और दो सौ पचास माइनस एक सौ अंठानवे बावन। ये हमको जो हमारी संचयी आवृत्ति के पहले की जो स्थिर आवृत्तियां हैं वो हमको प्राप्त हो जाएंगी।
यहाँ पर हम देखते हैं कि सबसे अधिक जो निरीक्षण अगर हम करते हैं तो देखते हैं कि सबसे अधिक आवृत्ति जो है वो इकहत्तर है, यानी 71 है। तो 71 के ठीक सामने का वर्ग यानी 60 टू 70 जो है वो हमारी मोड क्लास या बहुलक वर्ग होगा। इसके आधार पर जब हम फॉर्मूला लिखेंगे तो वहाँ पर हमको L1 equal to sixty, L2 equal to seventy, F1 equal to seventy one और F0 31, F2 52 ये प्राप्त हो जाता है। इसे जब हम फॉर्मूले में यहाँ पर रखेंगे तो हम देखते हैं कि z equal to sixty plus seventy one minus thirty one upon two into seventy one minus thirty one minus fifty two into seventy minus sixty, z equal to sixty plus forty upon one forty two minus eighty three into ten, z equal to sixty plus four hundred upon fifty nine, z equal to sixty plus six point seven eight, तो z equal to हो जाएगा 66.78।
तो आपने देखा कि संचयी आवृत्ति की कंडीशन में अगर प्रश्न से अधिक या से कम इस तरह से दिए होते हैं तो हम पहले उनके वर्गांतरों को व्यवस्थित कर लेते हैं, उनकी आवृत्तियों को हम व्यवस्थित कर लेते हैं और उसके बाद बहुत आसानी से हम मोड की कैलकुलेशन कर लेते हैं। लेकिन कई बार श्रेणियों में जब अंतर आता है, यानी कि समावेशी श्रेणी के प्रश्न होते हैं तो कहाँ, कहीं ना कहीं मोड की कैलकुलेशन थोड़ी सी क्रिटिकल हो जाती है, तो कहीं ना कहीं मोड की कैलकुलेशन थोड़ी सी डिफिकल्ट हो जाती है। वहाँ पर हम पहले समावेशी श्रेणी को अपवर्जी श्रेणी में परिवर्तित कर लेते हैं और उसके बाद हम मोड की कैलकुलेशन करते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे होती है ये पूरी प्रक्रिया, कैसे हम समावेशी श्रेणी को अपवर्जी में परिवर्तित करके मोड की कैलकुलेशन करते हैं।
समावेशी श्रेणी में बहुलक ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हमें इसे अपवर्जी श्रेणी में परिवर्तित करना होगा। जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं कि पदों के जो आकार हैं वे अलग-अलग दिए गए हैं। इन्हें हम जो पहले पद की उच्च सीमा है और उसके बाद वाले पद की जो निम्न सीमा है उसमें अगर हम अंतर देखें तो 9 से 10, 19 से 20, 29 से 30, इस प्रकार आगे सभी पद श्रृंखलाओं में अंतर एक का आता है, जिसे हम आधा कर लेंगे यानी 1 डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो हमको 0.5 यहाँ पर मिलेगा। इस 0.5 को हम प्रत्येक वर्गांतर में L1 में माइनस और L2 में प्लस करते जाएंगे, हाँ, तो हमको एक नया वर्गांतर प्राप्त हो जाएगा जो कि 0 to 9.5, 9.5 to 19.5, 19.5 to 29.5, 29.5 to 39.5, 39.5 to 49.5, 49.5 to 59.5, 59.5 to 69.5 और 69.5 टू 79.5 मिलेगा। इनकी आवृत्तियों को हम जैसा का तैसा इनके सामने अगर लिखते हैं तो हम देखते हैं कि जो सर्वाधिक आवृत्ति है वो 12 है। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि हमारा जो बहुलक वर्ग है वो 39.5 टू 49.5 है। इसी के आधार पर हम फॉर्मूले में इन संख्याओं को रखेंगे तो L1 equal to thirty nine point five, L two equal to forty nine point five, F one equal to twelve, F zero six, F two equal to eight हमें प्राप्त हो गया है। Z equal to thirty nine point five plus twelve minus six upon twenty four minus six minus eight into forty nine point five minus thirty nine point five, Z equal to thirty nine point five plus six upon ten into ten, thirty nine point five plus six upon ten, Z equal to forty five point five, ये हमें बहुलक प्राप्त हो जाएगा।
तो आपने देखा कि किस प्रकार हम विभिन्न श्रेणियों में अलग-अलग सूत्रों का प्रयोग करके अलग-अलग विधियों द्वारा मोड की कैलकुलेशन करते हैं। मोड यानी कि बहुलक सांख्यिकी की इस पूरी प्रक्रिया में बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। इसके अपने कुछ विशेषताएं, कुछ गुण भी हैं और कुछ दोष भी हैं। तो आइए देखते हैं कि बहुलक के कौन-कौन से गुण हैं। बहुलक के अगर हम गुणों की बात करें तो हम देखते हैं कि इसकी गणना सरल होती है। जिस प्रकार समांतर माध्य माध्यिका के लिए हम अलग-अलग श्रेणियों को पहचानते हैं और फिर आसानी से फॉर्मूले लगाकर उनकी गणना करते हैं, बिल्कुल वैसे ही मोड में भी अलग-अलग श्रेणियों में अलग-अलग फॉर्मूले लगाकर बहुत आसानी से इसकी गणना कर सकते हैं। वैसे ही अगर हम इसकी विशेषताओं की, इसके गुण की बात करें तो देखते हैं कि व्यवहारिक भी है। व्यवहारिक रूप से हम यहाँ पर अगर किसी चीज़ का एक अध्ययन करने, करें या देखें कि किसकी मांग बहुत ज़्यादा है, किसका रिपीटेशन बहुत ज़्यादा है, आवृत्तियाँ किसकी बहुत ज़्यादा है, तो बहुलक वर्ग के आधार पर हम बहुत आसानी से फाइंड आउट कर लेते हैं। वैसे ही इसकी विशेषताओं की बात करें तो हम देखते हैं कि अपने आप में बहुलक जो होता है वो एक प्रतिनिधित्व मूल्य होता है, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा बार आता है। तो जो सबसे ज़्यादा बार आता है वो उस पूरे पद श्रृंखला में पूरे समंक श्रेणी का वो प्रतिनिधित्व मूल्य होता है जिसे हम ज्ञात कर सकते हैं। अब अगर बहुलक के दोष की बात करें तो कुछ थोड़े बहुत दोष भी है इसमें। जैसे हम जहां हमने कहा कि गणना सरल है, वैसे हम कह सकते हैं कि गणना कठिन भी है, क्योंकि बहुत सारे फॉर्मूले का प्रयोग करना पड़ता है तो कहीं ना कहीं हम कंफ्यूज से हो जाते हैं अलग-अलग श्रेणियों में। एक तो श्रेणियों को पहचानना, फिर उसके बाद अलग-अलग टाइप से उनके कैलकुलेशन करना, तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी कठिन प्रक्रिया भी है। वैसे ही देखा जाए तो
आ, कई बार ऐसा होता है कि निरीक्षण द्वारा जब हम बहुलक की गणना कर लें तो वहाँ पर थोड़ी सी भ्रामक जो हमको रिजल्ट मिलते हैं थोड़े से भ्रामक होते हैं, ऑथेंटिक नहीं होते, तो ये कहा जा सकता है कि भ्रामक जो रिजल्ट है वो प्राप्त होते हैं। या हम ये कह सकते हैं कि बीज गणितीय विवेचना की अगर हम बात करें तो जैसे हमने देखा कि चाहे समांतर माध्य हो या माध्यिका हो या बहुलक हो, तीनों में ही कहीं ना कहीं विश्लेषण तो हम इनका करते हैं, लेकिन बीज गणितीय विवेचना करना कहीं ना कहीं असंभव सा होता है। तो सभी विधियों के, सभी माध्यमों के जहां अपने कुछ गुण हैं वहीं बहुत सारे उनके दोष भी हैं। कुल मिलाकर हमने ये जाना कि किस प्रकार जब हम समंकों को संकलित कर लेते हैं, उनका सारणीयन करते हैं, व्यवस्थीकरण करते हैं और बिंदु रेखी प्रदर्शन कर लेते हैं, तो उसके बाद हम इस इन पर बहुत सारे सूत्र, बहुत सारे फॉर्मूलेज अप्लाई करके बहुत सारी श्रेणियों में इनको बांट कर किस प्रकार हम माध्य, माध्यिका और बहुलक की गणना करते हैं।